आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे Nobel Prize in Chemistry 2020। इस बार का Nobel Prize Chemistry फील्ड में जीन एडिटिंग क्रिस्पर टूल के लिए दिया गया है। Emmanuelle Charpentier and Jennifer A Doudna are the researcher जिनको इस साल के Nobel Prize 2020 के साथ निवाजा गया है। इनामिलो जो कि France की रहने वाली हैं और फ्रेंच प्रोफेसर हैं, साथ में ये माइक्रोबायोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री एंड जेनेटिक्स में रिसर्चर हैं और वहीं पर जेनिफर अमेरिका की रहने वाली हैं और जेनेटिक्स और माइक्रोबायोलॉजी में रिसर्चर हैं। अभी हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि ये क्रिस्पर जेनेटिक टूल है क्या। क्रिस्पर जेनेटिक टूल की मदद से हम किसी भी जेनेटिक डिफेक्ट्स को ख़त्म कर सकते हैं। लाइक like अगर किसी पर्सन को डाउन सिंड्रोम हो या सिस्टिक फाइब्रोसिस हो, इसकी मदद से हम इन सिंड्रोम्स को ख़त्म कर सकते हैं और जो डिफेक्टेड पर्सन है वो नॉर्मल पर्सन्स की तरह बिहेव कर सकता है। अभी हम डिस्कस करेंगे कि क्रिस्पर का कंसेप्ट आया कहाँ से है। जब कोई वायरस बैक्टीरिया पर अटैक करता है तो बैक्टीरिया सेल्फ डिफेंस की हेल्प से अपने आप को प्रोटेक्ट करता है अगेंस्ट वायरस, जहाँ से ही सेम कंसेप्ट अप्लाई किया गया है क्रिस्पर के मैकेनिज्म पे। क्रिस्पर की डिस्कवरी 1987 में हो गई थी, लेकिन इस पे पूरी तरह काम 2012 में किया गया था। क्रिस्पर को डीएनए एडिटिंग के लिए ह्यूमन सेल से लेकर प्लांट सेल तक यूज़ किया जा सकता है। Next one is component of CRISPR. CRISPR के दो कंपोनेंट हैं। The first one is CRISPR associated enzyme and the second one is guiding RNA. Guiding RNA having a sequence complementary to target DNA. CRISPR associated enzyme को हम केस नाइन भी बोलते हैं और इसका काम है डिफेक्टेड डीएनए की साइट पर जाके कट लगा देना। एक्चुअल में क्रिस्पर दिखाई कैसा देता है? वाइट और क्लाउडी सा पार्ट है क्रिस्पर एसोसिएटेड एंजाइम यानी कि केस नाइन, और सिंगल स्ट्रैंड हेलिकल स्ट्रक्चर जो रेड कलर की है वो है गाइडिंग आरएनए। तो आगे हम देखेंगे कि क्रिस्पर काम कैसे करता है। वर्किंग में हम देखेंगे कि किस तरह केस नाइन रिकॉग्नाइज करेगा डिफेक्टेड जीनोम को, यानी कि डिफेक्टेड डीएनए की साइट को, और वहाँ पर आकर कट लगा देगा। उसके बाद हमारा जो डिफेक्टेड डीएनए है दो पार्ट्स में सेपरेट हो जाएगा और उसी समय पर जो डॉक्टर्स हैं और जो रिसर्चर्स हैं वो ऐड कर देंगे आरएनए को जिसके पास डीएनए के कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंसेस होगी। जब RNA with complementary sequences of DNA आएगा और वो डीएनए के डबल हेलिकल स्ट्रक्चर को कंप्लीट कर देगा और उसके बाद जो डिफेक्ट है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा बॉडी से।
और इस तरह क्रिस्पर काम करता है डिफेक्ट्स को बॉडी से परमानेंट निकालने के लिए। लास्ट पे हम डिस्कस करेंगे एप्लीकेशंस ऑफ क्रिस्पर। पहली एप्लीकेशन है कि ह्यूमंस में हम जेनेटिक डिसऑर्डर्स को परमानेंटली ख़त्म कर सकते हैं। एनिमल्स में रेजिस्टेंस प्रोवाइड करवाई जा सकती है टुवर्ड्स डिजीजेस एंड प्लांट्स में प्लांट्स की न्यूट्रिशंस को एनहांस किया जा सकता है with the help of CRISPR. इसी तरह ह्यूमन सेल से लेकर प्लांट सेल तक क्रिस्पर हेल्पफुल हो सकता है। Thank you for watching the video.